हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? अभी एडमिशन सीजन चल रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं कॉलेजेस में, according to their GATE score वो अच्छे से अच्छा कॉलेज लेना चाह रहे हैं। एंड I am sure आप भी उनमें से एक होगे जो बहुत सारे टीचर से पूछ रहे होगे, है ना, अपने फ्रेंड्स से पूछ रहे होगे, सीनियर से पूछ रहे होगे कि कहाँ एडमिशन लें, क्या करें, कैसे करें, कन्फ्यूजन्स हैं बहुत सारी। और आज मैं ऐसे स्टूडेंट्स की कन्फ्यूजन को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर दूँगा जिनको ये है कि हम Drop Len या फिर किसी भी कॉलेज से M.Tech कर लें। अगर GATE Score लो है तो जो भी आपको बेस्ट से बेस्ट कॉलेज नज़र आ रहा है उसमें एडमिशन लेकर के M.Tech कर लें या फिर Drop Len, है ना। तो पूरा डिटेल में मैं आपको एक एक बात समझाऊँगा, अच्छे से इस Video को देखना समझना, और आपको मैं प्रॉपर इंसाइट्स दूँगा एक एक बात की। सबसे पहली बात जो सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन है, सो कॉल्ड मिसकंसेप्शन लोगों के, स्टूडेंट्स के दिमाग में रहती है, आप M.Tech क्यों कर रहे हो आप मुझे बताना? पढ़ाई करनी है? कड़वी बात बोलूँगा लेकिन सच्ची बात बोलूँगा, पढ़ाई कर करके थके नहीं हो क्या बेटा? पढ़ाई नहीं करनी, जितनी पढ़ाई करनी थी, जो कुछ करना था तुम कर चुके हो बीटेक में। M.Tech में पढ़ाई नहीं करनी, M.Tech में आपको सो कॉल्ड स्किल्स ग्रैब करनी है जिससे आपकी एक अच्छी प्लेसमेंट हो सके। पढ़ाई से प्लीज मिसअंडरस्टूड मत करना, पढ़ाई तो करनी पड़ेगी, पढ़ाई इन द सेंस थियोरेटिकल बातें। Computer आर्किटेक्चर आपने बीटेक में पढ़ा, एडवांस computer आर्किटेक्चर M.Tech में कर लोगे। ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ा, एडवांस ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ लोगे। dbms पढ़ा, एडवांस dbms पढ़ लोगे। एल्गोरिथम पढ़ा, एडवांस एल्गोरिथम आ जाएगा। ऐसे थोड़ा थोड़ा एनहांसमेंट्स हो जाती हैं चीज़ों की। अब अगर यही सभी पढ़ना है तो बेटा इससे कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है, कुछ भी नहीं मिलेगा। कड़वी बात लेकिन सच्ची बात बोल रहा हूँ। क्या प्लेसमेंट होगी? मतलब क-, आ-, आपने एडवांस computer आर्किटेक्चर पढ़ लिया, थोड़ा सा एडवांस लेवल का कर लिया, जो जि-, जहाँ जितना बीटेक में पढ़ा, पढ़ा था उससे थोड़ा सा और आगे कर लिया, उससे प्लेसमेंट होएगी? सोच के देखना जरा, मतलब ही नहीं। इसलिए मैं कह रहा हूँ पढ़ाई जितनी करनी थी थियोरेटिकल पढ़ाई वो बीटेक में कर चुके, M.Tech में वो नहीं करनी। अगर तुम ऐसे कॉलेज में जाकर के फंस रहे हो जहाँ पे यही सब चलना है, छोड़ दो बेटा, कोई फायदा नहीं है। बीटेक करके पछता रहे हो ना, पछता रहे हो ना, M.Tech करके 10 गुना ज्यादा पछताओगे। इससे बड़ी बात मैं नहीं कह सकता कुछ, ठीक है ना। M.Tech करनी ही नहीं है, कोई यूज नहीं है उसका। मैं अगेन एंड अगेन आपको कह रहा हूं, आपको डिग्री नहीं चाहिए, आपको प्लेसमेंट चाहिए। सिर्फ और सिर्फ प्लेसमेंट के चक्कर में आप M.Tech करने के लिए जा रहे हो। चाहो तो ये स्किल्स आप घर बैठे भी एक्वायर कर सकते हो, पर मेहनत करनी पड़ेगी। डीएसए सीखो और इधर से उधर उधर से कोर्सेज करो एंड सो ऑन, और कहीं ना कहीं जाकर के प्लेसमेंट ले लो। हो सकता है ऐसा, लेकिन आप एक अच्छा पाथ चूज कर रहे हो, वो शॉर्टकट्स हैं, है ना, और उसमें कोई गारंटी नहीं है क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन एक आप अच्छा पाथ चूज कर रहे हो, आप गेट कर रहे हो, इतनी ज्यादा मेहनत कर रहे हो ताकि एक सो कॉल्ड ब्यूटीफुल, एक बहुत अच्छे कॉलेज में आप एडमिशन ले सको, आईआईटीज तक जा सको। और वहाँ पे जाने का सबसे बड़ा फायदा यही होगा, आपको कोडिंग असाइनमेंट्स मिलेंगे, प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, और वो कोडिंग असाइनमेंट्स तीन चार स्टूडेंट्स का ग्रुप बना करके सॉल्व की जाती हैं। ऐसी प्रोजेक्ट्स जो होंगे वो भी तीन चार स्टूडेंट्स मिलके ग्रुप बना करके करते हैं। उससे क्या होगा, आपकी सो कॉल्ड कोडिंग स्किल्स बहुत ज्यादा इंप्रूव होंगी। आप इमेजिन करो एक फाइव स्टार कोडर के साथ बैठ करके आप कोडिंग कर रहे हो, वो इतनी छोटी छोटी क्रिप्स क्रिस्प बातें आपको समझाएगा कि इस तरीके से लिखना है, उस तरीके से लिखना है। उसने जितना सीखा है आपको वो बहुत जल्दी सारा को सिखा देगा। भाई फ्रेंड्स हो गए आपस में तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात क्या होती है, पीयर से सीखने को मिलता है, मतलब जो आपके फ्रेंड्स हैं उन सबसे सीखने को मिलता है आईआईटीज में जाने के बाद। लोग मर रहे हैं वहाँ पे जाने के लिए just for the sake of environment. जो एनवायरमेंट मिलता है उसके पीछे सारे लोग भागते हैं, डिग्री का कोई मतलब नहीं है। बात समझ रहे हो? तो आपको एमटेक में स्किल्स ग्रैब करनी है, डिग्री नहीं करनी, पढ़ाई वो फालतू की ये बकवास नहीं करनी। एडवांस आर्किटेक्चर पढ़ो, एडवांस ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ो, कुछ नहीं मिलेगा इस सबसे, थ्योरेटिकल नॉलेज से, ठीक है, प्रैक्टिकल नॉलेज से मिलेगा। ऑफकोर्स आप आईआईटीज में भी ये सब करेंगे, लेकिन the thing will be, the basic difference will be वहाँ पे आपको कोडिंग असाइनमेंट्स मिलेंगे। अब मैं आईआईटी बॉम्बे में जब था, हमारे सब्जेक्ट आता था, सिस्टम्स का सब्जेक्ट था, उसमें सबसे पहले दिन प्रोफेसर ने आते पता है क्या कहा था, शेल बना के आओ अपना यूनिक्स का। The very first assignment was this. समझ रहे हो ना? तो यही चीज मैं चाहता हूँ, ये एनवायरनमेंट चाहिए, ये नहीं चाहिए कि बस हाँ जी शेल के बारे में तो पढ़ा दिया, थोड़ा थोड़ा थ्योरी ले लिया, यहाँ से पढ़ लिया वहाँ से, कुछ नहीं मिलेगा इस सबसे। थ्योरेटिकल नॉलेज बिग जीरो है, उससे कहीं नौकरी नहीं मिलने वाली, कहीं कुछ नहीं होने वाला। बीटेक में ये किया ना तुमने, क्या मिला? कुछ नहीं मिला ना। अब फिर वही काम करने के लिए एमटेक में जा रहे हो। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है आप सब लोगों से, ऐसे किसी भी कॉलेज में एडमिशन मत ले लेना जहाँ पे ये सब थ्योरी वाली बातें चल रही हो। और ये अपने मन में वहम मत ले, लेके चलना कि एमटेक कर लेंगे तो I will be a post graduate student, है ना, और फिर मेरे को प्लेसमेंट्स में बहुत एडवांटेज मिलेगी बजाय बीटेक के। बेटा पहला सवाल ये करेंगे, जब किसी भी इंटरव्यू में जाओगे ना कंपनीज में, पहला सवाल ये पूछेंगे एमटेक क्यों करी तुमने, बीटेक के बाद प्लेसमेंट नहीं होती क्या? पहला सवाल यही आता है अगर किसी बेकार से कॉलेज से कर ली तो। समझ रहे हो ना? अच्छे कॉलेज में जाओगे तो ऑफकोर्स वहाँ तो बात ही अलग है। प्लीज इस बात को समझो। और अच्छा बुरा आप कैसे डिसाइड करोगे? लोगों से पूछ पूछ के।
पहले लोगों से पूछ पूछ के एडमिशन लिया था ना बीटेक में, क्या हाल हुआ है, फिर वही हाल हो जाएगा तुम्हारा। इसीलिए जिस भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो एटलीस्ट वहाँ के स्टूडेंट से बातचीत करो, वहाँ का एनवायरनमेंट चेक करो, हो सकता है तो वहाँ पे एक बार विजिट करके आ जाओ। दो साल की बात है, कोई दो दिन की बात नहीं है, वहाँ पे दो साल निकालने हैं तुमने, जाके पूछ के तो आओ स्टूडेंट से कि हाँ भाई कितने सेटिस्फाइड हैं वो, कितना उनको ठीक लग रहा है। सबसे बेसिक बात ये है बेटा, कोडिंग असाइनमेंट्स हो रही हैं, प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ये दो चीजें आपको जरूर देखनी है। अगर ये दोनों चीजें मिसिंग हैं, मेरी तरफ से बिग नो है, उस कॉलेज में चले जाओगे कुछ हासिल नहीं होगा वहाँ से। आप बिल्कुल मतलब you can say जैसे बीटेक गई है ना, उससे बेकार एमटेक जाएगी और उसके बाद फिर खाली बैठोगे। और आज भी मेरे को बहुत सारे स्टूडेंट्स ईमेल करके बताते हैं, सर हमारा एमटेक तो हो गया है सर, ऑफ कोर्स मैं नाम नहीं लूंगा कॉलेजेस का, इतना तो आप समझ पा रहे होगे, इस, इस कॉलेज से मैंने कर लिया एमटेक और अब मैं खाली बैठा हूँ, मैं क्या करूँ बताओ। अब मैं भी बोलता हूँ मैं भी क्या बताऊँ, ठीक है। सो the thing is, दो साल बर्बाद कर लोगे अपने। बिल्कुल इस बात का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। और एक अच्छी और एक बढ़िया बात बताता हूँ, degree will be a piece of paper for you अगर आप किसी भी कॉलेज से पास आउट हो गए और आपकी प्लेसमेंट नहीं हुई तो। सीधी बात है, कैंपस प्लेसमेंट का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। अगर आप किसी भी कॉलेज में जा रहे हो, आपको लग रहा है कि हाँ भाई इसका लेवल इतना अच्छा नहीं है और उस कॉलेज में आप पहुंच गए, आप जो मैंने बेसिक चीजें बताई हैं, हाँ कोडिंग असाइनमेंट्स और प्रोजेक्ट्स ये होने चाहिए। होने के बावजूद भी अगर उसकी कॉलेज की रैंक अच्छी नहीं है और आप वहां पे एडमिशन ले रहे हैं, आपने एमटेक कर ली, पास आउट हो गए, degree is a piece of paper for you. कहीं प्लेसमेंट नहीं होना, कुछ नहीं होगा उससे। कड़वी बात लेकिन सच्ची बात, ठीक है। तो बेटा अच्छे कॉलेजेस के बहुत ज्यादा फायदे हैं। सबसे बड़ा फायदा नेटवर्किंग। इतने बड़े-बड़े लोगों से आप मिलोगे, वहां के जो एलुमनी होते हैं, एलुमनी बेस सबसे बड़ी चीज होती है बेटा। आईआईटीज का अगर आप मेरे से पूछोगे ना कि लोग क्यों ज्यादा मरते हैं वहां पे जाने के लिए, सबसे बड़ा फायदा है एलुमनी बेस। एलुमनी बहुत अच्छे हैं वहाँ के, बहुत बड़ी-बड़ी पोजीशंस पे लोग पहुंचे हुए हैं। आपके फ्रेंड्स, आपके सीनियर्स बहुत अच्छे-अच्छे जगह पे होंगे, वो एक रिकमेंडेशन करेंगे आपका वहाँ, किसी भी, अ, मतलब, अ, अगर आप स्किल्स अच्छी होंगी तो किसी भी कंपनी में आपको बहुत आराम से सिलेक्शन हो सकता है, समझ रहे हो ना। और आईआईटीज के प्रोफेसर्स की तो बात ही क्या करूं मैं, उनके खुद इतने क्लोज फ्रेंड्स होते हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनीज में जॉब कर रहे होते हैं और डायरेक्टर लेवल पे होते हैं, ठीक है, vice, vice president level, VP level पे, डायरेक्टर लेवल पे, उनका जस्ट एक फोन कॉल आपको आपकी ड्रीम जॉब्स दिल, दिलवा सकते हैं। खैर वो सब बात मैं किसी और Video में करूंगा, बट आज के, क्योंकि मेरे को आईआईटीज के बारे में नहीं बताना है इस Video में, मेरे को बताना है कि कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो सबसे, सबसे सिंपलेस्ट बात मैंने आपको बता दी, पढ़ाई करने आप नहीं जा रहे हो कॉलेज में, पढ़ाई तुम बीटेक में कर चुके हो जितनी करनी थी। पढ़ाई मतलब थियोरेटिकल पढ़ाई, इस सबसे कुछ नहीं मिलना। एडवांस computer आर्किटेक्चर से है, एडवांस ऑपरेटिंग सिस्टम से है, एडवांस dbms से कोई प्लेसमेंट नहीं होनी, ठीक है। ये सब थ्योरी, थियोरेटिकल बातें हैं, तुमने बेसिक चीजें पढ़ी हैं बीटेक में, उससे कोई नौकरी नहीं लगी ना, तो अभी भी कुछ नहीं होना, ठीक है। तो प्लीज इस ये मन से बिल्कुल वहम निकाल दो। You are going to M Tech just because आप प्रॉपर स्किल सेट एक्वायर कर सकें, जिससे आपकी एक अच्छी जॉब लग सके। पढ़ाई करने नहीं जा रहे, प्रॉपर स्किल सेट लेने के लिए वहां पे जा रहे हो। आप अपने फ्रेंड सर्कल में जो भी आपके साथ फ्रेंड्स होंगे जिनको बहुत अच्छी कोडिंग आती है, आप उनसे कोडिंग सीख सकते हो और बहुत कुछ अपने फ्रेंड से सीखोगे ज़्यादातर, बजाय के प्रोफेसर से या टीचर से, ठीक है। तो यही सब सीखने के लिए, यही सब चीज़ों के लिए आप एमटेक करने के लिए जा रहे हो। और अगर आपको यही सब ही नहीं मिल रहा वहां पे, तो फिर फायदा क्या? एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, कोडिंग असाइनमेंट्स नहीं मिल रही, क्या करोगे वहां जाके, ठीक है। I hope मैं आपका डाउट क्लियर कर पाया हूँ। Video अच्छा लगा प्लीज़ लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना। और जो भी ये Video मेरा फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मैं आपको बता देता हूँ, मेरे पेड कोर्सेज भी चलते हैं YouTube पे, तो ऑफकोर्स मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट, अ, पढ़ाता ही रहता हूँ, है ना, और पूरे कोर्सेज डिटेल में डाल ही रखे हैं, बट मेरा पेड कोर्सेज भी चलते हैं। अगर आपको लगता है कि YouTube की प्लेलिस्ट काफ़ी लंबी है, जैसे डिस्क्रीट मैथमेटिक्स से मैं स्टार्ट करने के लिए कहता हूँ, अराउंड 180-190 आवर्स की प्लेलिस्ट है डिस्क्रीट मैथमेटिक्स की YouTube पे, बट उसी को मैंने अराउंड 90 आवर्स में पेड में कवर अप करा रखा है। तो अगर आपको लगता है टाइम कम है तो आप मेरा पेड कोर्सेज भी ले सकते हो। 1 ईयर की वैलिडिटी के लिए ट्रिपल फाइव आपकी कॉस्ट रहेगी, 2 ईयर्स के लिए ट्रिपल सेवन और 3 ईयर्स के लिए ट्रिपल नाइन। ईयर्स मतलब गेट तक है ना, gate 2025 तक वैलिडिटी है, तो ट्रिपल फाइव में मिल जाएगा, gate 2026 तक ट्रिपल सेवन में और gate 2027 तक ट्रिपल नाइन में। फीस बहुत कम है, है ना। ये मत सोचना कि कोर्सेज ऐसे ही होंगे। कोर्सेज बेटा आपने अगर मेरे से पढ़ा है YouTube पे तो आपको पता लग रहा होगा कि किस क्वालिटी का कंटेंट मैं देता हूँ। ये तो मेरे स्टूडेंट्स का प्यार है और स्टूडेंट्स भी खुद ही बोलते हैं कि सर आपका दिल बहुत बड़ा है जो इतने कम प्राइस में आप, अ, मतलब इतने कोर्सेज देते हो और इतना ब्यूटीफुल कंटेंट और इतने ब्यूटीफुल, अ, you can say मतलब, अ, डिटेल में चीज़ें हमने हमारे को पढ़ने को मिलती हैं, ठीक है। तो मतलब इस कोर्स में आपको कुछ नहीं मिलेगा, एक पिज़्ज़ा भी नहीं आता जिस कोर्स में मैं आप लोगों को कोर्सेज दे रहा हूँ। मेरा बस ये है कि अफोर्डेबिलिटी रहनी चाहिए, हर एक स्टूडेंट पढ़ सके, पैसे के चक्कर में कोई स्टूडेंट रह ना जाए। हाँ, अगर आपको लगता है कि आप ट्रिपल फाइव भी अफोर्ड नहीं कर सकते, you are free, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। ईमेल, अ, का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, है ना। और मुझे ईमेल कीजिए कि हाँ जी मेरे को ये प्रॉब्लम है या मैं पैसे नहीं दे सकता या अफोर्ड नहीं कर सकता, मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी दे दूंगा। या आप चाहते हैं सर आप हमारे को कुछ डिस्काउंट दे दो, मैं डिस्काउंट भी दे दूंगा। मतलब मैं सिर्फ आप लोगों के लिए काम कर रहा हूँ बेटा, सेवा भावना से मैं काम करता हूँ। मेरे को कोई बिजनेस सेटअप नहीं करना, मेरे को कोई धंधा बनाने का कोई शौक नहीं है, ठीक है। अगर आप लेना चाहते हो कोर्सेज, Website पे भी आप देख सकते हो, computer पे देखना है तो Website का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और अगर मोबाइल पे देखना है तो हमारी android app है, उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो और जो भी आप कोर्स परचेज करना चाहते हो कर सकते हो। डिस्क्रीट मैथमेटिक्स कंप्लीटेड है, toc कंप्लीटेड है, डिस्क्रीट डिजिटल एक आधा लेक्चर रहेगा वो भी कंप्लीट हो जाएगा, और सी एन अभी हमारा चल रहा है। तो फिलहाल फोर कोर्सेज है, आप जो भी परचेस करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है। तो कॉम्बो ऑफर्स भी है हमारे पास, मतलब अलग-अलग, जैसे डिस्क्रीट और toc लेना चाहते हो इकट्ठा तो वो भी आप ले सकते हो, है ना। ऐसे आप कोर्सेज टैब में जाओगे तो आपको अपने आप पता लग जाएगा। आप एक बार ऐप डाउनलोड करो और देखो। और एक बात मैं आपको कमिटमेंट कर देता हूँ, मेरे पास कोई सेल्स टीम नहीं है, तभी मेरे कोर्सेज की फीस इतनी ज़्यादा कम है, ठीक है। मेरे पास कोई टीम नहीं है, मैं अकेला आदमी हूँ जो काम करता हूँ सारा। तो ये चीज़ कभी मत एक्सपेक्ट करना कि मेरी तरफ से आपको कॉल आ जाएगा, है ना। मतलब इन द सेंस कि आपने जैसे जनरली होता है, आप किसी भी सो कॉल्ड एडटेक की या किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट की ऐप डाउनलोड करोगे तो उनका कॉल आना शुरू हो जाता है कि हाँ भाई कोर्स परचे-, कब परचेस करोगे, कोर्स कब परचेस करोगे एंड सो ऑन। इस तरीके से कॉल मेरे से कभी भी नहीं आपको मिलेगी। आप मुझे जानते हो बेटा, मेरे पास तो <laughs> क्या बिल्कुल भी टाइम नहीं होता, है ना। तो मैं मतलब कॉल्स करूंगा, दैट इज नेवर एवर. ऐसा आपको कभी टेंशन नहीं होगी, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। अकाउंट बनाओ, देखो, पसंद आता तो कोर्सेज लो, नहीं पसंद आता तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट मेरी तरफ से मैं आपको कमिट कर रहा हूँ, कभी भी कॉल नहीं आएगा कि हाँ जी कोर्स परचेज कर लो या कब करोगे एंड सो, ठीक है। चलिए ठीक है, okay, thank you so much, bye bye.